एक बार फिर राहुल गांदी ने विदेशी धर्ती से भारत के बारे में कुछ टिपणियां की हैं जो कह सकते हैं कि लोकतंत्र के हिसाब से और भारत के हिसाब से वो सही नहीं है। जाएंगे लिए राहुल गांदी जी को मुझे ऐसा लगता है कि शौक है देश की परती जहर उगलने का आप ना केवल विदेशों में जाके भारत को नुकसान पहुचाने की कोशिश करते हैं अपने बायानों के माद्यम से साथ ही जिन देशों के हित भारत से जोड़े वे न डीसी में जाके बयान दिये मैं इसके प्रिफेस में कुछ चीज़े बताना चाहूंगा जो पिछले लगवग डेट सो सालों से कैथोलिक चर्च का मुख्य अड़ा होने के नाते सबसे ज़्यदा धर्वांतरण के आरोप और धर्वांतरण के लिए प्रोग करने का काम स्टाउन यूनिस्ट्री के विरूद में बड़े आंदोलन भी हुए थे दूसरी बात राहूल गांदी जी जिस परकार के जित्ते भी बयान देते हैं ये बेसिकली इंडियन ओर्सीस का प्रोग्राम है जिसके मुख्या सेम पित्रोदा साब हैं ये सेम पित्रोदा साब वो कि हुआ तो हुआ ऐसे ही पुल्वामा हमले के बाद कहा गया तो पुल्वामा हमले के टाइम पे भी उन्हों ने एर स्ट्राइक को लेकर पुल्वामा हमले को लेकर हमारी भारती सेनेकों को मनोबल गिराने के लिए पूरे गटना की निंदा की ती और ना क्यों निंदा की बड़े हास्यात में बयान दिये थे तो मुझे ऐसा लगता है कि इन सेम पित्रोदर साब को पिछले छे साल के इंदर कॉंग्रेस तीन बार निकाल चुकी है ऐसे सेम पित्रोदर साब के लिखित बयान के आदार पर राहूल गांदी जी कभी तो आरक्षन के लिए कह रहे हैं कि कॉंग्रेस सत्य में आई तो आरक्षन खतम कर देंगे और अब तो उन्होंने आगे बढ़के यह और का कि वह ऐसे पलिटिशियन हिंदुस्तान में रहना उनको पसंद नहीं है या हिंदुस्तान में रहना नहीं चाथे तो मुझे समझ में नहीं आथा कि उनको आज भी इतने पचास साल की उमर होने के बाद भी अपने ननियाल से इतना प्रेम है तो क्यों नहीं वो ननियाल चले जाते क्यों भारत की जन्ता को बरगलाने काम कर रहे हैं भारत में रेके भारत के समाज को तोड़ने का काम कर रहे हैं, मुझे लगता है कि राहूल गांदी को वापस हिंदुस्तान आने पर इन सब बातों का जवाब देना पड़ेगा. इन सब बातों के लावा राहूल गांदी ने जो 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 जनता है वो इन लोकसवा चुनावों के अंदर ढंग से समझ नहीं पाई या भाजपा के उन्होंने का कि भाजपा ने और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने जो खेल रखा भारत की जनता उसमें फस गई. क्या को हिंदुस्तान की राजपी कोई सीरेसली नहीं लेता और इसलिए हमेशा ऐसे बचकाने जावाब देते रहते हैं भारती जनता के क्या वह है उनके बादी कोशल पर प्रशन चिन खड़ा कर रहे हैं या उनको ऐसा लगता है कि भारत की जनता बेविश्कूफी इसलिए उन पार्टी के कुछ वोटों का नुकसान हुआ था परन्तु उसके बावजूद देश की जनता बखुवी समय स्थिती कि भारत का भविश्य है प्रधामिंटर इंदरेंदर मोदी जी के हाथ में सुरक्षित है और इसलिए हम तीसरी बार सरकार में आए है एक और बयान की और आपका ध्याना करशित करना चाओंगा सिखों को लेकर जो उन्होंने कहा कि भारत के अंदर सिख कम्यूनिटी अपने आपको सुरक्षित नहीं मानती जबकि ये बात सबको पता है कि इमर्जन्सी के दोरान कई सिखों ने जो उनके जो पांच चीजें जो वो रखते हैं उन 1984 का सिख दंगों का नरसंगार था और मुझे अच्छे से याद में मेरी उस वक्त उमर प्रयाप्त थी मैंने देखा था कि कैसे देश के सिखों को डाडी के आदार पे पगड़ी के आदार पे कड़ों के आदार पे जलाया या गया मारा गया और जब इन बातों के केस चले तो सारे जो मुल्जीम थे जो सारे अपरादी थे वो कॉंग्रेश के जगदी श्टाहिकलर हर केशनलाल भगत जैसे लोग थे तो मुझे ऐसा लगता है सिखों को लिए तो कॉंग्रेश को जाब देना चाहिए कि क्यों उन्होंने नरसंगार किया और ये बात तो पटल पे ह है और सबके रिकॉर्ड में है कि ततकालिन प्रधान मंत्री और रावल गांदी जी के पिता जी ने तो इतना तक बयान दिया था कि जब बड़ा पेड गिरता है तो छोटे मोटे घांस को पेड़ों को नुकसान होता है ये तो वो कहीं ना कहीं सिखों को नरसंगार करने के प्रवक करने का राजियू गांदी जी का बयान था और उसके बाद कोई नरसंगार हुआ है अगर हिनुस्तान में हुआ है तो वो कश्मीर में हुआ और दोनों ही नरसंगार के लिए पूरी तरह से कॉंग्रेस पार्टी और राहुल गांदी और राहुल गांदी का परिवा सी घटना करम ध्यान में आरहा है अमेरिका में जो हमारे राहूल गांदी जी हैं वो कुछ आतेंगवादी तत्वों से यह हिंदुस्तान के जो वांटेड लिस्के लोग है उन से मिलें इसी परकार से लगबग 6-7 महेने पहले इंग्लेंड बेभी जो हिंदुस्तान के जो वा प्रधान मंतरी कैसे बन गया और यह इनके इन परकार हैं जिस परकार से इनके परिवार के लेगेसी है उस परिवार के लेगेसी को बढ़ाते वे वापस प्रधान मंतरी बनना चाहते हैं और इसलिए यह देश के सुरक्षा से समझोता करने को तयार है देश के आतिगवाद पर जाके भारत के खिलाफ जो भी बोल रहे हैं उसका भारत से भारत की जनता से कोई लेना देना नहीं है और जाहिर सी बात है भारत के लोकतंत्र को भारत की आजादी को तोड़ने का काम हर बार राहुल गांदी विदेशी धर्ती पे जाकर करते हैं। बात कर देते हैं अब देखने वाली बात ये होगी कि राहुल गांदी का ये जो बयान एक बार फिर से विदेशी धरती पर जाकर खुद को भारत में रहने में असहज महसूस होने तक कि वो बात कर देते हैं जब देखने वाली बात ये होगी कि राहुल गांदी का ये जो बयान एक बार फिर से विदेशी धरती से आया है वो आगे जाके क्या कुछ अंजाम दिखाएगा से होगी कैमरामेन आजय के साथ उमंग मातुर जनता दर्भार